हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। एक बार मैं फिर से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल BPSC demystified में। आज का जो टॉपिक है हमारा क्या है, वो है EduTeria CURRENT AFFAIR का प्रैक्टिस सेट नंबर 11, ठीक है ना। अब तक हम लोग ने क्या कर लिया था, प्रैक्टिस सेट नंबर 10 EduTeria का कंप्लीट कर चुके थे और इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज का जो हमारा सेशन है वो EduTeria प्रैक्टिस सेट 11 पे है, जो कि ये सारे एग्जामिनेशन, चाहे बिहार PCS का एग्जामिनेशन हो, चाहे बिहार शिक्षक, शिक्षक भर्ती को, एवं हर राज्य सेवा, ठीक है ना, राज्य सेवा के जितने भी एग्ज़ाम हैं उसमें ये प्रोमिनेंट है। और साथ ही साथ ये आपका जो वन डे एग्जाम के जो भी होते हैं CURRENT AFFAIR, CURRENT AFFAIR तो CURRENT AFFAIR है, चाहे किसी में पूछे दोस्तों क्वेश्चन, वो तो, अ, करंट से रिलेटेड है। तो ये CURRENT AFFAIR जो है बहुत प्रोमिनेंट है दोस्तों, प्लीज़ इसको वॉच आउट कीजिए, ठीक है ना। आइए चलिए बिना फर्दर डिले किए हुए हम स्टार्ट करते हैं आज का discussion. Question related to what, union budget. Union budget हम लोग ने डिस्कस कर चुके थे, आज जो है उसके क्वेश्चन रिलेटेड है, आइए उसको भी देख लेते हैं दोस्तों। चलिए पहला सवाल जो है क्या, question number 1, when was the when was the union budget twenty twenty, twenty twenty three twenty twenty four present in the parliament by Mrs Shrimati Nirmala Sitharaman? Sitharaman ji के द्वारा कब बनाया गया, ये कब इनके द्वारा प्रेजेंट किया गया था, ये दोस्तों बताना है। तो ये प्रेजेंट हुआ था, इसमें से कोई भी डेट जो है वो भी सही नहीं है, तो इसके ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों, थोड़ा मैंने डेट ध्यान नहीं दिया। तो ये बना था आपका 1 फरवरी 2023 को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी उसी हिसाब से हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। निर्मला सीतारमन जी ने यूनियन बजट 2023-24 जो है वो प्रेजेंट कब किया है, 2023-24 का जो यूनियन बजट है वो कब प्रेजेंट किया है, एक जन, एक, एक फरवरी 2023 को प्रेजेंट किया है। <clears throat> आ जाते हैं प्रश्न संख्या 2, क्वेश्चन नंबर 2 पे, what is the budget size of the union budget 2023-24। 2023-24 का जो यूनियन बजट का साइज था, मतलब वो कितने, उसका जो क्या कहते हैं, कितने कहते हैं ना, कितने रुपए का जो है बजट जो है वो पास हुआ। ये कहने का मतलब, बजट साइज का मतलब ये होता है कितने रुपए का बजट जो है वो पास हुआ, ठीक है। तो वो कितने का हुआ, तो वो कितने का किया, पैंतालीस लाख तीन हज़ार संतानवे का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, सी सही है दोस्तों। आ जाते हैं प्रश्न संख्या 3, क्वेश्चन नंबर 3 पे, how much budget estimated for revenue expenditure in the financial year of 2023-2024। 2023-2024 के लिए जो बजट ने एस्टिमेट किया रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो कितना है दोस्तों, वो कितना है, तो वो है, वो कितना है, पैंतीस लाख दो हज़ार एक सौ छत्तीस करोड़ रुपए का जो है एस्टिमेटेड क्या है हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, ये आप लोग याद रखेंगे। आ जाते हैं प्रश्न के, प्रश्न संख्या 4, क्वेश्चन नंबर 4 पे, How much budget was estimated, how much budget was estimated for revenue receipt in the financial year of 2023-2024, वो कितना है दोस्तों? वो है करीबन 26,32,281 करोड़ का है। ये एस्टिमेटेड रेवेन्यू रिसिप्ट है फाइनेंशियल ईयर 2023-2024 में दोस्तों। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 5, प्रश्न संख्या 5 पे। 7 प्रायोरिटीज हैं जो कि अडॉप्ट की गई हैं बजट 2023-24 में। उसका नाम क्या है, उसका वो किस नाम से लिया गया है, क्या नाम है उसका? उसका नाम है सप्तऋषि दोस्तों। क्या है? सप्तऋषि। तो ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा सही हो जाएगा। आ जाते हैं प्रश्न संख्या 6, क्वेश्चन नंबर 6 पे। Which of the following is related to the 7 priorities of Saptarishi of the budget 2023-2024। ये कह रहा है क्या, ये किससे रिलेटेड है? स-, जो 7 प्रायोरिटीज हैं सप्तऋषि की बजट के, कौन कौन से हैं जो रिलेटेड हैं, ठीक है, कौन रिलेटेड है आइए उसको देख लेते हैं कौन कौन है। तो इंक्लूसिव डेवलपमेंट भी है, रीचिंग द लास्ट माइल भी है, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट भी है, अनलीशिंग द पोटेंशियल भी है, ग्रीन ग्रोथ भी है, साथ ही साथ आपका यूथ पावर भी है और फाइनेंशियल सेक्टर। मतलब सातों के सातों हैं जो सप्तऋषि हैं, ये सातों के साथ सातों मॉडल क्या है, ये आपके दोस्तों सही हैं। ये क्या है? सप्तऋषि, ठीक है, क्या कहते हैं? सप्त, सप्तऋषि, सप्तऋषि ऑफ द बजट। ये याद रखिएगा दोस्तों, ये आने की पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। 2023-24 का क्या है सप्तऋषि का? इंक्लूसिव डेवलपमेंट है, ठीक है, रीचिंग द लास्ट माइल है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट, इंक्लूसिव डेवलपमेंट है, रीचिंग द लास्ट माइल है, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट है, अनलीशिंग द पोटेंशियल है, ग्रीन ग्रोथ है, यूथ पावर है और फाइनेंशियल सेक्टर है, ठीक है। आ जाते हैं प्रश्न संख्या 7, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 7 पे। By which year India has set a target to eliminate sickle cell anaemia as per the budget? As per the budget क्या बोला है? बाय विच ईयर, किस ईयर इंडिया जो है क्या किया है, सेट किया अपना टारगेट कि एलिमिनेट करेगा क्या ये सिकल सेल को, एनीमिया को अपने बजट से, इस as per the budget, budget के हिसाब से जो इंडिया ने सेट किया एक टारगेट जो एलिमिनेट करेगा क्या सिकल सेल एनीमिया को, वो किस ईयर तक करेगा? तो किस ईयर तक करेगा? वो 2047 तक <clears throat> करेगा दोस्तों। प्रश्न संख्या 8, क्वेश्चन नंबर 8 पे आ जाते हैं। The launch of which of the following, the launch of which of the following was announced in the union budget 2020, 23, 23 और 2024। जो लॉन्च हुआ है ऑफ विच ऑफ द, किसका लॉन्च हुआ है और अनाउंस हुआ है यूनियन बजट 2023-24 में, ठीक है ना। क्या, क्या चीज़ का लॉन्च करना है, मतलब क्या चीज़ लॉन्च करना है, तो वो क्या क्या लॉन्च करना है दोस्तों, तो किसको अनाउंस किया है? ई को, ई कोर्ट प्रोजेक्ट फेज 3 को भी किया है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 को भी किया है, अमृत धरोहर स्कीम है उसको भी किया है। तो इसमें क्या है, एक से ज़्यादा सही है तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि ये तीनों के तीनों को क्या किया है, किया है दोस्तों, इसलिए मोर देन वन करेक्ट होगा ऑप्शन, ये याद रखेंगे, ठीक है।
ये तीनों के तीनों चीज़ों को लॉन्च करने की बात हुई है यूनियन बजट 2023-24 में, ये आपको याद रखना दोस्तों। प्रश्न संख्या नौ, क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है क्या, which of the which programme was announced in the budget 2023-2024 for the production of high quality of horticulture crops, ठीक है ना, for the production of high high quality horticulture crop के लिए कौन सा प्रोग्राम जो है बजट 2023-24 में चलाया गया है for production of high high horticulture crops के लिए। तो बताइए दोस्तों वो कौन है आपका, वो कौन है, आत्मनिर्भर हॉर्टिकल्चर क्लीन प्लांट प्रोग्राम जो है इसको चलाया गया दोस्तों। तो ये ऑप्शन नंबर ए जो हमारा हो जाएगा वो सही हो जाएगा दोस्तों। आ जाते हैं प्रश्न संख्या दस, क्वेश्चन नंबर टेन पे, कौन सा जो है स्टेटमेंट जो सही है regarding what budget speech, budget speech 2023-24 के हिसाब से कौन सा उपयुक्त कथन जो है वो सही है। पहला क्या है, इंश्योरेंस कवरेज जो है वो दिया गया है चौवालीस दशमलव छः करोड़ का, ठीक है ना। पीपल अंडर द कौन, किस योजना के अंदर, पीएम सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत और पीएम जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत दोस्तों। तो कौन कौन सा है, इंश्योरेंस कवरेज वाज जो गिवन, जो दिया गया है चौवालीस दशमलव छः करोड़ रुपए दिया गया है जो लोग हैं अंडर पीएम सुरक्षा बीमा योजना और पीएम, पीएम ज्योति, ज्योति जीवन ज्योति योजना के अंतर्गत। तो ये ऑप्शन क्या है, दोनों ये दोनों ही बीमा के अंदर सही है, दोनों ही जो ये क्या है, ये इंश्योरेंस, ये जो कवरेज है, ठीक है ना, कवरेज दोनों दो, ये दोनों जो योजनाएं चलाई गई हैं पीएम सुरक्षा बीमा योजना और पीएम जीवन ज्योति योजना, ये दोनों जो है योजनाएं ये इंश्योरेंस कवरेज के अंदर आती हैं दोस्तों। तो ये ऑप्शन, ये ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा दोस्तों। आ जाते हैं ऑप्शन नंबर बी पे। ऑप्शन नंबर बी क्या था, नौ दशमलव छः करोड़ एलपीजी कनेक्शन जो है वो दिया जाएगा किसको, उज्ज्वला योजना के अंदर दिया जाएगा। ये भी ऑप्शन एकदम क्या है हमारा सही है, ये यूनियन बजट की स्पीच में बोला गया है, ये भी सही है। सैंतालीस दशमलव आठ, फोर्टी सेवन पॉइंट एट करोड़ प्रधानमंत्री जन धन बैंक अकाउंट जो है वो क्या है, ओपन किया गया दोस्तों। वो क्या किया है, ओपन किया गया दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर सी भी हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो ये क्या है, तीनों के तीनों ऑप्शन आप देख रहे हो सर, ये तीनों के तीनों ऑप्शन क्या है, ये वैलिड है। तो D option is the correct option दोस्तों, ठीक है। आ जाते हैं <clears throat> प्रश्न संख्या ग्यारह, क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। According to the budget 2023-24 the number of slabs in the new personal income tax regime जो है रिड्यूस हो गया है from six to how many, ठीक है ना। जो इनकम टैक्स रिजाइम का जो क्या होता है ना, बजट 2023-24 के हिसाब से जो नंबर ऑफ स्लैब हुआ है ना नया पर्सनल इनकम टैक्स के रिजाइम में, वो रिड्यूस हो गया छः से कितना हो गया दोस्तों, वो बताना है आपको। पहले छः था, अब कितना है ये बताना है। तो ये कितना है, ये आपका हो गया है पाँच, पाँच हो गया है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या बारह, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बजट 2023-24 के हिसाब से जो इस्टेब्लिशमेंट है इसका urban infrastructure development, urban infrastructure क्या है, अर्बन अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो है, अरे यार सॉरी, अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलपमेंट है फंड यूआईडीएफ, ये क्या हुआ है, ये किसके बारे में बताता है और कौन सा बैंक है जो इस फंड को मैनेज कर रहा है दोस्तों। 2023-24 का जो बजट है वो स्टेब्लिश किया गया अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड, जो कि बताता क्या किस बैंक, किस बैंक ने इसको मैनेज किया इस फंड को, वो, वो आपको बैंक का नाम बताना है। तो उस बैंक का नाम क्या है दोस्तों, उस बैंक का नाम क्या है, उस बैंक का नाम है आपका नेशनल हाउसिंग बैंक दोस्तों। याद रखेंगे कौन सा बैंक है, नेशनल हाउसिंग बैंक। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन बी ये हमारा सही हो जाएगा दोस्तों। आ जाते हैं प्रश्न संख्या तेरह, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। According to this budget how many, how many labs will be set up to develop application based five G service. Budget के हिसाब से कितने लैब्स जो हैं वो सेटअप होंगे किस लिए, एप्लीकेशन डेवलपमेंट के लिए, फाइव जी सर्विसेज के लिए। वो कितने लैब्स क्या कहते हैं डेवलप किए जाएंगे ऑल ओवर पैन इंडिया। ये कितने किए जाएंगे दोस्तों, ये अराउंड हंड्रेड किए जाएंगे फाइव जी सर्विसेज के लिए इंडिया में लैब। ये बहुत प्रोमिनेंट सवाल है दोस्तों, इसी तरीके के एग्जामिनेशन में सवाल आने की पूरी संभावनाएं रहती हैं। आ जाते हैं प्रश्न संख्या चौदह, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। कितने जो फार्मर हैं जो कि इनकरेज करते हैं, how many farmers will be encourage and help by the government, ठीक है ना। कितने फार्मर्स को क्या कहता है, क्या कहते हैं, सरकार ने क्या किया, इनकरेज किया है और मदद की है क्या, जो कि वो क्या करेंगे, अडॉप्ट करेंगे natural farming in the next three year, अगले तीन महीने में, ठीक है ना। वो कितना है, कितने फार्मर्स हैं दोस्तों, वो कितने फार्मर्स हैं, वो करीबन एक करोड़ फार्मर्स हैं दोस्तों। ये याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था। लगभग एक करोड़ फार्मर्स को क्या किया इन्होंने, क्या किया, इनकरेज किया है। प्रश्न संख्या पंद्रह, question number fifteen, in order to provide international opportunities to skilled youth, how many skill India international centres, skill India international centre, देखिएगा दोस्तों थोड़ा ध्यान दीजिएगा, स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर जो कि अनाउंस किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा in the budget of twenty twenty three and twenty twenty four, ये कितनी, कितने सेंटर्स खोले जा रहे हैं दोस्तों ये बताना है। ये करीबन तीस सेंटर्स खोले जा रहे हैं दोस्तों। कितने, third, there are thirty centres they are open by the government, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। प्रश्न संख्या सोलह, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आ जाते हैं। जो बजट दो हज़ार तेईस चौबीस है में अकॉर्डिंग क्या है, गवर्नमेंट ने क्या किया है, अनाउंस किया है promotion of, of which centre of excellence, किस चीज़ के लिए, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के लिए। उसका क्या एम है, making India the global centre of millet, sorry, जो क्या करेंगे, इनका एम क्या है कि वो भारत को बनाएंगे एक ग्लोबल सेंटर, किस लिए, मिलेट्स के लिए दोस्तों। उनको हम क्या कहते हैं, श्रीअन्न भी कहते हैं, जो ये यूनियन बजट में कहा गया दोस्तों। तो ये कौन सा, इसका थीम क्या है दोस्तों, ये क्या कहा गया है, ठीक है ना, अनाउंस किया गया ना प्रमोशन के लिए। तो इसका एम क्या है दोस्तों मिलेट्स को लेकर के, इसका एम क्या है, इसका एम है क्या, Indian coarse cereal research institute Hyderabad में इसको क्या किया जा रहा है, इसका प्रमोशन सेंटर बनाया जा रहा है दोस्तों, ये याद रखिएगा, ठीक है।
ठीक है ना। ये ग्लोबल सेंटर बनाया जा रहा है India coarse cereal research institute, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। Indian coarse cereal research institute कहाँ बनाया जा रहा है? हैदराबाद में बनाया जा रहा है, हैदराबाद में, ठीक है। प्रश्न संख्या सत्रह, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे आ जाते हैं। कौन सा स्टेटमेंट जो है रिगार्डिंग बजट 2023-24 जो है क्या नहीं सही है, नॉट करेक्ट पूछ रहा है दोस्तों, याद रखिएगा नॉट करेक्ट की बात आई है तो आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। चलिए अब देखिए, ये स्कीम, ये सब स्कीम जो है वो पीएम मत्स्य संपदा योजना जो है एक स, एक नया सब स्कीम बनाया गया है। क्या स्कीम का नाम है? पीएम मत्स्य संपदा योजना, ठीक है ना। ये स्टार्ट हो जा रहा है with an investment of six thousand crore rupees, ये एकदम सही है, ये इतने ही लागत से क्या हो रहा है, सही हो रहा है, तो ये तो ऑप्शन आपका गलत नहीं है, ये तो सही है। यहाँ पूछ रहा है गलत क्या है, ठीक है। अगला पढ़ते हैं क्या, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ मनी जो है गवर्नमेंट वो कम कहाँ से आता है? जीएसटी से आता है। नहीं दोस्तों, ये जीएसटी से नहीं आता है, ठीक है ना। हमने आपको पढ़ाया था, आप जा करके हमारी SPEEDY की CURRENT AFFAIR की प्लेलिस्ट देखिए, ठीक है ना, वो पार्ट वाइज बनाई हुई है, उसमें यूनियन बजट के लिए एक अलग से बनाया हुआ है chapter, please go and watch there, ठीक है ना। अब आ जाते हैं ऑप्शन नंबर सी पे। ये जो क्या है, ऑप्शन नंबर सी क्या था, जो गवर्नमेंट है वो स्पेंड कर रहा है maximum amount on the central sector scheme, ये भी क्या है, गलत है दोस्तों, ये भी गलत है, सेंट्रल सेंटर सेक्टर स्कीम पे नहीं होगा। तो बी और सी क्या है हमारा, गलत है, ठीक है ना, मतलब गलत है। और ये क्या पूछ रहा है, गलत ही पूछ रहा है, तो उस हिसाब से क्या दोनों गलत है, तो कहाँ ऑप्शन है more than one of these, ठीक है ना। ये, ये क्या है, दोनों, दोनों ही ऑप्शन गलत है, तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा दोस्तों। इस तरीके के ट्रिकी क्वेश्चन देखिए एग्जाम में क्या होता है, दिमाग नहीं काम करता है दोस्तों, इसीलिए एक टाइम, टाइम बाउंडेड मैनर में CURRENT AFFAIR नहीं, आप जितने से MCQ मैक्सिमम से मैक्सिमम कोशिश कीजिए आप प्रैक्टिस करने के लिए, क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सारे के सारे इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आ जाते हैं प्रश्न संख्या 18, क्वेश्चन नंबर 18 में, on the lines of aspirational district programme, on the lines of aspirational district programme जो गवर्नमेंट ने है स्टार्ट किया एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम, जो इंक्लूड करता है क्या, कितने ब्लॉक्स को, कितने ब्लॉक्स को इंक्लूड करता है। On the lines of aspirational district programme, on the lines of the aspirational district programme जो गवर्नमेंट है स्टार्ट किया एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम, प्रोग्राम ना, वो इन, ये इंक्लूड करता है कितने ब्लॉक्स को, कितने ब्लॉक्स इसमें इंक्लूड करता है, तो कितने ब्लॉक्स इंक्लूड करता है, तो ये 500 ब्लॉक को इंक्लूड करता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। 500 ब्लॉक को, 500 ब्लॉक को क्या करता है, 500 ब्लॉक को ये इंक्लूड करता है दोस्तों। तो आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 19, प्रश्न संख्या 19 पे। As per the union budget 2023-24 जो गवर्नमेंट है ने अनाउंस किया है, सेटअप करेगा क्या, how many artificial intelligence centre of excellence, ठीक है ना। यूनियन बजट 2023-24 के हिसाब से गवर्नर ने अनाउंस किया, अलाउ किया है, अनाउंस किया क्या कि वो सेटअप करेगा कितने artificial intelligence centre of excellence in top educational institution of country, ठीक है ना, किस लिए, टॉप एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन कंट्री के लिए वो कितने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर जो है सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के लिए खोज रहा है, In top educational institution of the country. वो कितने खोज रहा है दोस्तों? वो करीबन खोज रहा है, वो खोज क्या रहा है, वो कितने बना रहा है, सॉरी खोज रहा है, खोज नहीं रहा है दोस्तों, बना रहा है, खोज रहा है कितना बना रहा, फिर कह रहा हूँ खोज रहा है, खोज नहीं रहा है, बना रहा है कितने, तीन। ये क्या बना रहा है, तीन artificial centre of excellence centre बना रहा है for top educational institution of the country, ठीक है। प्रश्न संख्या 20, क्वेश्चन नंबर 20 पे आते हैं। जो आईगोट कर्मयोगी है वो डिस्कस किया गया है बजट में, वो किससे रिलेटेड है दोस्तों, वो किससे रिलेटेड है? ये क्या है, इंटीग्रेटेड ऑनलाइन ट्रेनिंग प्लेटफॉर्म है, किसके लिए, ठीक है ना, इंटीग्रेटेड ऑनलाइन ट्रेनिंग प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म है क्या, आईगोट कर्मयोगी, ठीक है ना। ये बजट में इसका हुआ है, डिस्कशन हुआ है, ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये दोनों के दोनों, दोनों के दोनों क्या, ये तीनों लगातार ये, ये स्टेटमेंट्स हैं अपने आप में सही है, ठीक है ना। मतलब कि ये बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। प्रश्न संख्या 21, क्वेश्चन नंबर 21 पे आते हैं। क्या कैपिटल आउटले है रेलवे का for the financial year year 2023-2024, sorry कितना है, तो ये कितना किया है, 2.4 लाख करोड़ रुपीस किया गया है, जो कि बहुत ज़्यादा है दोस्तों, ठीक है ना, बहुत ही ज़्यादा किया गया रेलवे को अलॉट फंड, और रेलवे काम भी कर रही है उतनी ही तेज़ी से, ठीक है ना। रेलवे की बात करें तो रेलवे एक अपने आप में देश के लिए बहुत एक क्या कहते हैं ना, इंटीग्रेशन का काम करती है रेलवे, चाहे स्वतंत्रता के समय में हो, चाहे अभी के समय में हो, चाहे तभी के समय हो, चाहे किसी काल में हो, ठीक है ना। क्योंकि ये क्या करती है, एक रिलीजन से दूसरे रिलीजन को, क्या कहते हैं, जो भी स्टेट्स हैं उनको क्या करती है, कनेक्ट करती है दोस्तों। ये अपने आप में क्या है, एक अद्भुत चीज़ है ट्रेन, ठीक है ना। चलिए प्रश्न संख्या 22, क्वेश्चन नंबर 22 पे आ जाते हैं। कौन सा जो है डिस्कशन, डिस्कशन, सॉरी, कौन सा है जो डिसीजन लिया गया है किसके द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा बजट 2023-24 में, जो प्रमोट कर रहा है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को। तो आइए इस स्टेटमेंट्स को देख लेते हैं दोस्तों, कौन कौन से हैं। रिड्यूस कर रहा है मोर देन 3900 कंप्लाइंसेस, ये एकदम सही है। उनतालीस हज़ार कंप्लाइंसेस को क्या कर रहा है, ये रिड्यूस कर रहा है। रिमूव कर रहा है मोर देन चौंतीस सौ legal provision from the category of crime, ये एकदम सही है, ये भी सही है। रिमूव कर रहा है चौंतीस सौ legal provision of category of crime को क्या कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है। इंट्रोड्यूस कर रहा है public trust bill in the parliament, introduce क्या कर रहा है, पब्लिक ट्रस्ट बिल पार्लियामेंट में, ये भी क्या है हमारा सही है दोस्तों। तो ये किस क्या है, सारे के सारे क्या हैं, ये आपके सही होना है दोस्तों। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा उस हिसाब से हमारा सही हो जाएगा दोस्तों, ये याद रखिएगा। आ जाते हैं प्रश्न संख्या तेईस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री पे। क्या है टारगेट टोटल लोन सेट, क्या what is the target total loan set in the union budget 2023-2024 for animal husbandry, for animal husbandry dairy and fishes sector के लिए कितना टोटल लोन सेट किया गया है दोस्तों, कितना लोन ले सकते हैं, वो करीबन 20 लाख करोड़ रुपए ले सकते हैं।
ठीक है। प्रश्न संख्या चौबीस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, PVGT जो है, ठीक है ना, पीवीजीटी जो होता है ना, आपके जो डेवलपमेंट मिशन जो है वो डिस्कस किया गया है बजट में, ठीक है ना, स्पीच 2023-2024 में ये डेडिकेटेड है to all around development of which class, ये किस क्लास के लिए है डेवलपमेंट, तो जनजाति लोगों से रिलेटेड है या वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के लिए क्या है से रिलेटेड है। ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरीके के सवाल आने ज़रूरी भी हैं क्योंकि देखिए ये भी हमारे देश का क्या है हिस्से हैं, हिस्सा है पीवीटीजीज डेवलपमेंट में, क्या कहते हैं वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप भी हमारे देश के हिस्सा है, हिस्सा है, तो इनके बारे में हमें जानना जरूरी है। और पीवीजीटी डेवलपमेंट मिशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि बजट डिस्कस में क्या हुआ है, बजट स्पीच में डिस्कस हुआ है 2023-24 में। ये डेडिकेटेड पूरे तरीके से डेवलपमेंट किस क्लास के लिए है, तो वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के लिए दोस्तों, ये याद रखिएगा। आ जाते हैं प्रश्न संख्या 25, क्वेश्चन नंबर 25 पे। As per the union budget क्या परसेंटेज है किसका, जीएसडीपी का, ठीक है दोस्तों, जीएसडीपी का क्या परसेंटेज है, और फॉर फिस्कल डेफिसिट जो कि अलाउ किया जा रहा है स्टेट्स के द्वारा वो कितना है दोस्तों, वो कितना है, वो आपका करीबन साढ़े तीन परसेंट है दोस्तों, कितना है 3.5%। तो option number B is the correct option दोस्तों, साढ़े तीन परसेंट है। आ जाते हैं प्रश्न संख्या 26, क्वेश्चन नंबर 26 पे। As per the budget, as per the budget कौन सा जो सेक्टर है डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि बन रहा है, जहाँ पे पर डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है बन रहा है, बजट के हिसाब से अकॉर्डिंग टू बजट कौन सा जो सेक्टर है डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो बन रहा है, जहाँ पे बन रहा है, तो किस सेक्टर में बजट के हिसाब से जो सेक्टर है डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर वो बिल्ड किसके लिए हो रहा है, किसके बिहाफ पे हो रहा है, तो वो किसके बिहाफ पे हो रहा है, वो आपके एग्रीकल्चर के बिहाफ पे हो रहा है दोस्तों। <coughs> सॉरी, किसके लिए हो रहा है ये बजट, एग्रीकल्चर बेस पे बन रहा है दोस्तों, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, ये सही हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या 27, क्वेश्चन नंबर 27, जो स्टेटमेंट्स है वो किससे रिलेटेड नहीं है, नॉट रिलेटेड टू श्री अन्न। कौन सा जो स्टेटमेंट है जो रिलेटेड नहीं है श्री अन्न से, आइए उसको दोस्तों देख लेते हैं। इंडिया जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर श्री अन्न का, ये एकदम सही है दोस्तों, ठीक है ना। जो यूनाइटेड नेशन ने डिक्लेयर किया है 2023 as the year of millet, एकदम सही है दोस्तों, यही किया है। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट जो है यूएन नेशन ने क्या किया है, इसको डिक्लेयर किया है। इंडिया जो है लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है श्री अन्न का, ये गलत है दोस्तों। लार्जेस्ट एक्सपोर्टर श्री अन्न का कौन है, ये इंडिया नहीं। तो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्टर कौन है, लार्जेस्ट एक्सपोर्टर का श्री अन्न का कौन है, इंडिया नहीं है, वो कौन है, यूक्रेन है दोस्तों, ये याद रखिएगा। सबसे ज़्यादा ये क्या कहते हैं श्री अन्न जो एक्सपोर्ट होता है वो यूक्रेन से होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा ये हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि गलत पूछ रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। प्रश्न संख्या 28, क्वेश्चन नंबर 21 पे आ जाते हैं।
मिष्टी इनिशिएटिव जो है डिस्कस किया गया है बजट में, वो किससे रिलेटेड है? मिष्टी इनिशिएटिव है, मिष्टी इनिशिएटिव वो किससे रिलेटेड है जो बजट में डिस्कस किया गया है? तो उसका रिलेशन किससे है दोस्तों? उसका रिलेशन किससे है? उसका रिलेशन है आपका planting of mangrove trees along the coast line. Mangrove trees को क्या है, कोस्ट लाइन के पास क्या करना है, इम्प्लांट करना है दोस्तों। यही इसका क्या है, मिष्टी इनिशिएटिव का प्रोग्राम है दोस्तों, ये याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। आ जाते हैं प्रश्न संख्या उनतीस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे। यूनियन बजट ने क्या किया दो हज़ार तेईस चौबीस में स्कीम को, on which scheme, union budget दो हज़ार तेईस चौबीस के हिसाब से किस स्कीम में जो बजट अलोकेशन किया गया है, जो कि बढ़ के कितना हो गया छाछठ परसेंट, जो कि कितना ज़्यादा है उनहत्तर हज़ार करोड़ से, ठीक है ना। वो कौन सा, कौन सा यूनियन बजट का स्कीम है दोस्तों, वो बताना है। तो उस स्कीम का क्या नाम है, उस स्कीम का नाम है प्रधानमंत्री आवास योजना है, ठीक है ना। अलोकेशन को क्या कर दिया, छियासठ परसेंट बढ़ा दिया गया है, ठीक है ना, छियासठ परसेंट बढ़ा दिया गया है प्रधानमंत्री आवास योजना के इसके अंतर्गत है दोस्तों, ये याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। Pradhan Mantri Awas Yojana, option number B is the correct option. Question number thirty, question number thirty, प्रश्न संख्या तीस, जो परसेंटेज है जीडीपी का एस्टिमेट किया गया है revenue deficit of the financial year दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए, वो कितना है दोस्तों, वो कितना है, वो है दो दशमलव नौ प्रतिशत, ये याद रखिएगा दोस्तों। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल आ जाता है दोस्तों, इसीलिए बजट बहुत ज़रूरी है। जो बजट एस्टिमेट किया गया है फिस्कल डिफिसिट का for the, for the financial year दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए, फिजिकल डेफिसिट पूरा ना बजट एस्टिमेशन किया गया fiscal deficit for the financial year twenty twenty three twenty twenty four के लिए, वो कितना है दोस्तों, वो कितना है सत्रह लाख छियासी हज़ार एक सौ सोलह, छियासी हज़ार एक सौ सोलह करोड़ रुपए है, ठीक है ना। ये इतना पैसा किया है, ठीक है, ये याद रखिएगा दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट डायरेक्ट डाटा है दोस्तों, डाटा याद होना चाहिए। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, जो प्राइमरी डेफिसिट है एस्टिमेट किया गया फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए, वो कितना है दोस्तों, प्राइमरी डेफिसिट पूछ रहा है। तो एक दिन मैं आपको ये सारे टर्म का एक दिन क्लास लूँगा आपका, अभी तो ये CURRENT AFFAIR का क्लास है तो यहाँ पे करना प्रासंगिक नहीं है, इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ, इसके लिए मैं आपके लिए अलग क्लास लूँगा। तो ये कितना है, दो, दो दशमलव तीन प्रतिशत है जीडीपी का, और अगर उसको न्यूमेरिकल में रूप में देखेंगे, मतलब कि न्यूमेरिकल में देखेंगे तो क्या हो जाएगा, सात लाख छः हज़ार आठ सौ पैंतालीस करोड़ रुपए का ये कितना है जीडीपी है, ठीक है ना, कितना जो जीडीपी का दो दशमलव तीन प्रतिशत है। तो इतना पैसा जो है वो फाइनेंशियल प्राइमरी डेफिसिट है जो एस्टिमेट किया गया फाइनेंशियल ईयर twenty twenty three twenty twenty four के लिए। तो डी ऑप्शन जो होगा हमारा करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मोर देन वन करेक्ट है ऑप्शन। प्रश्न संख्या तीस तैंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, जो नए नर्सिंग कॉलेज जो खोल, खोले जा रहे हैं और जो सेटअप किए जा रहे हैं as per the union budget, वो कितने हैं, ये को कितने हैं दोस्तों, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये बहुत देखिए यूनियन बजट से सवाल डायरेक्ट डायरेक्ट आता है दोस्तों, और आदमी को आता है तो आता है, वरना यहाँ पे कोई तुक्का नहीं चलता है। तो वो कितने हैं, वो कितने कॉलेज खोले गए हैं, वो करीबन 157, एक सौ सत्तावन कॉलेजेस खोले गए हैं दोस्तों। प्रश्न संख्या चौंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, कितना <clears throat> <clears throat> हाउ मैनी कैपिटल एक्सपेंडिचर, कितना कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है वो बजटेड है, कितना फाइनेंशियल ईयर 2023-2024 में, ठीक है ना, वो कितना है दोस्तों, वो कितना है, दस लाख नौ सौ इकसठ करोड़ रुपया जो है वो एलोकेटेड है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या पैंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, कितना कैपिटल रिसीप्ट है जो रिसिप्ट है as per the budget for the financial year of 2023-2024, कितना है दोस्तों, वो है आपका अठारह लाख सत्तर हज़ार आठ सौ सोलह करोड़ रुपए हैं दोस्तों। Option number B is the correct option. आ जाते हैं प्रश्न संख्या छत्तीस पे, कौन सा जो है could be the transformative during the Amrit Kaal in India, ठीक है ना, इंडिया एट द रेट हंड्रेड, क्या है ट्रांसफॉर्मेटिव चेंज जो है वो क्या लिया गया है वो बताना है आपको, वो बताना है दोस्तों, वो कितना है, वो क्या है, उसका नाम बताना है, उसका नाम है आपका क्या, <clears throat> उसका आपका नाम है क्या, देखिए उसमें क्या क्या इंक्लूसिव डेवलपमेंट था, हम लोग ने देखा था इंक्लूसिव डेवलपमेंट नहीं, ये बोल रहा है कि अमृतकाल के लिए पूछ रहा है ना, हाँ तो अमृतकाल के लिए क्या है, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन है, ठीक है, टूरिज्म भी है, पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना को भी लिया गया है ट्रांसफॉर्मेटिव वे से, और क्या लिया गया है, ग्रीन डेवलपमेंट का भी लिया गया है, तो ये क्या हो जाएगा, ये भी सही हो जाएगा। तो थ्री फोर फाइव सिक्स जो है ऑप्शन हमारा नंबर सी जो है वो सही हो जाएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सैंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, थोड़ा सा जो हमारा पीडीएफ है थोड़ा सा ब्लर हो गया है, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन मैं बता रहा हूँ आप उसको सुनते रहिए, आपके लिए सिर्फ सुनना प्रासंगिक है, देख लीजिएगा और दिख भी जाएगा आपको, पिक्सल ज़्यादा करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बजट के हिसाब से how many airports will be revamped to improve the regional air connectivity, वो कितने एयरपोर्ट्स को क्या क्या बजट के हिसाब से रिवैम्प किया जा रहा है, मतलब फिर से वो उसको इम्प्रूव किया जा रहा है, वो कितने दोस्तों, वो करीबन है पचास दोस्तों, करीबन है पचास नहीं पचास है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा सही हो जाएगा। How many million metric ton of annual production has been targeted in twenty thirty, जो हेल्प किया जा रहा है नेशनल हाइड्रो हाइड्रोजन मिशन के आराम से अराउंड से, वो कितने टन ऑफ एनुअल प्रोडक्शन किया जा रहा है दो हज़ार तीस तक नेशनल हाइड्रो हाइड्रोजन मिशन के अंतर्गत, और कितना प्रोडक्शन किया जा रहा है, वो प्रोडक्शन किया जा रहा है पाँच मिलियन मीट्रिक टन जो है वो प्रोडक्शन किया जा रहा है। प्रश्न संख्या उनतालीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, ठीक है ना, क्या है, किस स्कीम है, कौन सा स्कीम है जो लॉन्च हो रहा है जो प्रमोट करेगा क्या, यूज ऑफ अल्टरनेटिव फर्टिलाइजर, और जो बैलेंस करेगा केमिकल फर्टिलाइजर को, फर्टिलाइजर को वो बैलेंस करेगा, वो कौन सा है, पीएम प्रणाम स्कीम जो है वो करेगा, ठीक है दोस्तों, वो कौन सा करेगा, पीएम प्रणाम स्कीम, ठीक है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी जो हमारा होगा प्रासंगिक है, एकदम सही है, मतलब अप्रासंगिक मतलब एकदम करेक्ट है। ऑप्शन नंबर चालीस पे आ जाते हैं, जो प्रमोट करेगा सर्कुलर इकोनॉमी को इन हाउ मेनी, जो how many new waste to income, how many new way waste to income plant, देखिए how many new waste to income plant will be setup under the Gobardhan Yojana, ठीक है ना, कितने प्लांट्स को सेटअप किया जाएगा तो जो प्रमोट करेगा सर्कुलर इकोनॉमी को दोस्तों, तो कितना किया जा रहा है वो आपका कितना, करीबन पाँच सौ, ठीक है, पाँच सौ किया जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा सही। प्रश्न संख्या इकतालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पे आ जाते हैं।
यूनियन बजट 2023-24 के हिसाब से जो स्कीम है गवर्नमेंट जो क्या करेगा, प्रमोट कर रहा है वेटलैंड और biodiversity of the biodiversity for the next three years. वो कौन सा योजना दोस्तों कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोनों क्वेश्चन, और बल्कि ये सेशन ही जो है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ इसको देखिए, देखिए दोस्तों, देखेंगे नहीं तो CURRENT AFFAIR अगर चूका तो आप एग्जाम में चूक जाओगे, ये गारंटी लेता हूँ मैं। और लेकिन अगर आपने देख लिया तो एग्जाम में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं जो आपसे चूक जाएगा, ठीक है। सब वाई से वर्षा चलता है, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से। तो वो कौन सा अमृत धरोहर योजना है, उसके अंतर्गत ये है वेटलैंड को और बायोडाइवर्सिटी को सही करने के लिए जो स्कीम लाया गया है यूनियन बजट 2023-24 में, ठीक है ना, जो प्रमोट कर रहा है वेटलैंड और biodiversity for next three years. प्रश्न संख्या बयालीस, क्वेश्चन नंबर 42, क्या गोल है स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म जो डिस्कस किया गया है बजट के द्वारा, जो skill India digital platform discuss किया गया बजट के द्वारा, उसका क्या गोल है, उसका गोल बताइए। <clears throat> इसका गोल क्या है, तो ये एनेबल करेगा डिमांड बेस्ड फॉर्मल स्किलिंग के लिए, एकदम सही है दोस्तों। ये क्या करेगा, क्या करेगा, linking with employ employer employer into including S M S M Es, एकदम ये भी सही है। ऑप्शन नंबर सी क्या है, जो ये फैसिलिटेट करेगा एक्सेस टू एंटरप्रेन्योरशिप स्कीम के लिए, ये भी सही है। तो ये डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सारे के सारे ऑप्शन जो है skill India programme digital programme के बजट में ये डिस्कस किया गया है, एकदम सही है ऑप्शन, सारे के सारे ऑप्शन क्या है सही है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 43, प्रश्न संख्या तिरालीस पे आ जाते हैं। कितने टूरिज्म डेस्टिनेशन जो है सेलेक्ट किए गए हैं थ्रू द चैलेंज मोड, जो कि डेवलप किए जाएँगे as per complete package for domestic and foreign tourist के लिए, वो कितने डेस्टिनेशन को सिलेक्ट किया गया दोस्तों ये बताना है। वो ये कितने हैं, ये 50 हैं दोस्तों, 50 हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या 44, क्वेश्चन नंबर 44 पे आ जाए। <clears throat> Which was discussed, which was discussed in the union budget of 2023-2024 related to tourism. Union budget है जो 2023-24 के हिसाब से जो रिलेटेड है टूरिज्म से, वो कौन सा जो इस इनिशिएटिव है वो रिलेटेड है दोस्तों, <clears throat> तो कौन सा है, देखो अपना देश इस इनिशिएटिव ये है क्या यूनियन बजट के अंदर, ये भी एकदम सही है। स्वदेश दर्शन स्कीम जो है वो भी सही है दोस्तों, ये भी है। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम है वो भी सही है दोस्तों, ये भी है। तो सारे के सब सारे जो यूनियन बजट में क्या हुआ इसका डिस्कशन हुआ है टूरिज्म के लिए, एकदम सही है दोस्तों। आ जाते हैं प्रश्न संख्या पैंतालीस के अंदर, क्या है 45 के अंदर। देखिए दोस्तों इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, मुझे मतलब ये थोड़ा सा क्वेश्चन विजिबल नहीं है, ये मैं डिस्कस कर दूंगा अगले चैप्टर में। अ, अगला जब ट्वेल्थ वाला आपका जो EduTeria का सेशन लूँगा तो मैं उसको डिस्कस कर दूंगा। थोड़ा सा इधर लग रहा है कि दिक्कत हो गया है, फिर भी क्वेश्चन नंबर 46 दिख रहा है। How many crores, how many crores is the in the budgetary provision to, uh, to कौन सा मिशन है, एक मिनट, तो ये किस मिशन के लिए लिया गया है, जल जीवन मिशन के लिए लिया गया है for the for the in the financial year of 2023-2024। तो वो कितना है दोस्तों, वो आपका कितना है, कितना लिया गया दोस्तों, ये बताना है आपको। ये करीबन लिया गया है आपका सत्तर हज़ार करोड़ रुपये लिया गया जल जीवन मिशन के लिए। तो ये ऑप्शन एकदम क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए 47 नंबर क्वेश्चन पे आ जाते हैं। How many crore is the budgetary provision for the MNREGA in the financial year of 2023-2024। MNREGA के लिए कितना किया गया दोस्तों, मनरेगा स्कीम के लिए जो फाइनेंशियल ईयर 2023-2024 में लिया गया है वो कितना लिया गया है करोड़, कितना करोड़ अलॉट किया गया है, ये आपको अलॉटमेंट है करीबन साठ हज़ार करोड़ का दोस्तों, ये याद रखेंगे। सत्तर हज़ार करोड़ जल जीवन मिशन के लिए है और इस साठ हज़ार करोड़ मनरेगा के लिए है। प्रश्न, प्रश्न संख्या 48, क्वेश्चन नंबर 48, क्वेश्चन नंबर 48, प्रश्न संख्या 48, किस ईयर में, बाय द ईयर 2025 तक जो largest of the government, the the जो लार्जेस्ट करना है, जो टारगेट है गवर्नमेंट का, वो स्पेंड करना क्या, how many percentage of the GDP in the health sector. Health budget में 2025 तक गवर्नमेंट कितना स्पेंड करना चाहती है वो एक आंकड़ा बताना है। ये करीबन ढाई परसेंट क्या है ये स्पेंड करना चाहती है। उनचास number question, question number 49, on which item does the government spend, क्या है मैक्सिमम कितना स्पेंड करती है, ठीक है ना। On which item does the government spend maximum, सबसे ज़्यादा किस पे स्पेंड करती है दोस्तों ये बताना है। ये बहुत ही प्रासंगिक सवाल है, ये आने की पूरी पूरी उम्मीदें हैं। सबसे ज़्यादा किस पे करती है, वो इंटरेस्ट पेमेंट पे करती है सबसे ज़्यादा दोस्तों। तो देखिए ऊपर जो ऑप्शन हमने गलत कहा था, देखिए सबसे ज़्यादा किस पे करती है, इंटरेस्ट पेमेंट पे करती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पचास, इस सत्र का, इस, इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन और इस सेट का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50 क्या कहता है, टैक्स रिजाइम में, in the new tax regime जो हाईएस्ट सरचार्ज है वो रिड्यूस कर दिया गया सैंतीस परसेंट से कितना, कितना कर दिया गया दोस्तों, ये कर दिया गया पच्चीस प्रतिशत, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा सही। तो दोस्तों आज का जो सेशन था हमारा EduTeria current affair set number 11 का, वो पूरे तरीके से खत्म होता है। एक क्वेश्चन इसमें शेष है जो ऊपर जो थोड़ा सा ब्लर हो गया था, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं दोस्तों, वो मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा तो मैं आपको क्या समझाऊं, और गलत इन्फॉर्मेशन या इस, इस एंड से आपको कभी गलत इन्फॉर्मेशन कभी नहीं दी जाएगी दोस्तों, ये इस चीज़ के लिए आप सुनिश्चित रहिए। मैं अगला जब मैं जब अगला सेट कराऊंगा सेट नंबर 12 तो उसमें मैं कवर कर लूँगा उस क्वेश्चन को। तो आशा करता हूँ आपको आज का जो सेशन है वो बहुत अच्छा लगा होगा। और हाँ, ज्योग्राफी की मैं जहाँ तक बात कर रहा था ज्योग्राफी के GHATNACHAKRA की, वो एक से दो दिन और फिर आपका ज्योग्राफी GHATNACHAKRA भी स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। हम भी पूरे तरीके से लगे हैं, आप भी पूरे तरीके से लगिए। आइए मिल करके इस, इस बार आपकी एसडीएम की सीट को क्या करते हैं, पक्का करते हैं, BPSC में आपका परचम लहराते हैं। आइए जुड़िए BPSC demystified के साथ, लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि उनको भी फ़ायदा हो सके। देखिए सबका साथ सबका विकास करेंगे तो जीवन में तभी आगे बढ़ पाएंगे, और अकेले अगर सोचेंगे कि हम ही कर लें तो वो अच्छी बात है, ठीक है, ये कोई गलत चीज़ नहीं है, लेकिन देखिए दोस्तों ज्ञान आप बांटेंगे, लोगों से बांटेंगे तो और अच्छा रहेगा, ठीक है ना। तो प्लीज़ यार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करो, ठीक है ना। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।